नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। यहां हम करने जा रहे हैं gk का रिवीजन। बहुत ही शानदार क्वेश्चन रहेंगे। चलिए देखते हैं आपसे कितने क्वेश्चन आपको याद हैं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, भारत में 1931 में बनी पहली सवाक फिल्म कौन सी थी? तो सबसे पहले जो सवाक फिल्म बनी थी, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आलम आरा। भारत का प्रथम न्यूट्रॉन रिएक्टर कामिनी कहाँ स्थित है? तो कामिनी स्थित है आपका कलपक्कम में। समाचारों में बहुचर्चित वाडा कोड किससे संबंधित है? तो वाडा कोड ये खेलों से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत ने किस वर्ष और कहां हुए ओलंपिक खेल में हॉकी का पहला स्वर्ण पदक जीता था? तो वर्ष 1928 में एम्स्टर्डम में हुआ था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? ये आपका है बेंगलुरु में। भारतीय वायुसेना कितनी कमानों में विभाजित है? तो ये 5 कमानों में विभाजित है। भारत ने पहला ओलंपिक हॉकी स्वर्ण पदक कहाँ जीता? अभी आपको बताया एम्स्टर्डम में। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की किस महिला ने सर्वप्रथम मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था? सबसे पहले रीता फाड़िया ने जीता था। भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा को क्या कहा जाता है? रेड क्लिफ रेखा कहा जाता है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो 20.12 मीटर होती है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो नागेंद्र सिंह जी थे। संसार का सबसे बड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? कंबोडिया में स्थित है। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल में होता है? 4 वर्षों के अंतराल में। भारत में वीरता के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? परमवीर चक्र। पंकज आडवाणी कौन से खेल से संबंधित है? बिलियर्ड से संबंधित हैं। राष्ट्रीय गीत बंकिम चंद्र चटर्जी ने किस उपन्यास से लिया गया है? तो ये आनंद मठ उपन्यास से लिया गया है। भारत के प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का नाम क्या है? अप्सरा है। प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई उनका नाम क्या है? तो बछेंद्री पाल उनका नाम है। बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये आपका कृषि विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। नेशनल स्कूल ऑफ डिजाइन कहाँ स्थित है? ये आपका पुणे में स्थित है। भारत रत्न संकरण अलंकरण सर्वप्रथम किसे दिया गया है? तो सी राजगोपालाचारी जी को दिया गया था। एक किलो बाइट कितने बाइट के बराबर होता है? तो एक किलो बाइट में 1024 बाइट होते हैं। दूरदर्शन द्वारा रंगीन टेलीविजन की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? 1982 में। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार कहाँ स्थित है? ये नई दिल्ली में स्थित है। शक संवत का आरंभ कब से हुआ है? तो 78 ईस्वी से शक संवत का आरंभ हुआ है। वायुसेना के फ्लाइंग ऑफिसर रैंक का अधिकारी नौसेना के किस ऑफिसर के समान होता है? तो लेफ्टिनेंट के समान होता है। ऑटोबायोग्राफी पुस्तक किसकी है? जवाहरलाल नेहरू ने लिखी है। पोंगल उत्सव का संबंध किस राज्य से है? तमिलनाडु राज्य से है। आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन कब और कहां किया गया था? वर्ष अठारह सौ छियानवे में एथेंस में। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पर स्थित है? तिरुवनंतपुरम में स्थित है। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला पहला भारतीय कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्य अवधि कितने वर्ष की होती है? तो नौ साल की होती है। बिहू का संबंध किस राज्य से है? बिहू का संबंध असम राज्य से है। प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी गाटा कामास्की किस देश के नागरिक हैं? अमेरिका के हैं ये प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी। जियाना किस देश की संवाद एजेंसी है? जिम्बाब्वे की है। किस देश में सबसे ज़्यादा एटीएम अपने देश में सबसे ज़्यादा एटीएम किस बैंक के हैं? तो एसबीआई के सबसे ज़्यादा एटीएम है। ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग किस खेल के लिए किया जाता है? शतरंज शब्द में होता है इस शब्द का प्रयोग। किस अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में थॉमस कप दिया जाता है? थॉमस कप बैडमिंटन में दिया जाता है। भारत और रूस के आपसी सहयोग से निर्मित भारत की पहली क्रूज मिसाइल कौन सी है? तो ब्रह्मोस है। सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है। रोजर फेडरर किस खेल से संबंधित है? किस खेल के खिलाड़ी हैं? ये टेनिस के खिलाड़ी हैं। आंग्ल अमेरिका के सर्वोच्च शिखर का क्या नाम है? तो माउंट मैकिले। कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है? तो रामेश्वरम। राष्ट्रीय युवा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। चीन में लाल क्रांति कब हुई थी? तो चीन की जो लाल क्रांति हुई थी वो उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। शतरंज के बोर्ड में खानों की कुल संख्या कितनी होती है? तो चौंसठ होती है। भारत की प्रथम महिला शासिका कौन है? रजिया सुल्तान। नेटवेस्ट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है ये। ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी का नाम किस वर्ष दिया गया था? वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? तो एक्टियोमीटर कहा जाता है। भारत रत्न से किस विदेशी को सर्वप्रथम सम्मानित किया गया था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सम्मानित किया गया था। शुष्क क्षेत्रीय वानिकी अनुसंधान कहाँ पर है? तो ये आपका जोधपुर में है। गोदान और गमन दोनों किस लेखक की रचना है? मुंशी प्रेमचंद की रचना है। विश्व में किसी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? तो श्री माओ भंडारनायके श्रीलंका की बनी थी। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्रिकेट कबड्डी खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? खिलाड़ियों की संख्या क्या होती है? तो सात खिलाड़ी होते हैं। हिंदी भाषी भारतीयों का प्रतिशत लगभग कितना है? पैंतालीस प्रतिशत भारतीय हिंदी बोलते हैं। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय है। विश्व परिवेश दिवस कब मनाया जाता है? पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। भारत में विकसित सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल कौन सी है? पृथ्वी मिसाइल है। भारतीय मिसाइल परीक्षण स्थल चांदीपुर किस राज्य में है? तो चांदीपुर ये आपका उड़ीसा में है। कौन सा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? तो पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है। भारत के औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ष 1948 में हुई थी। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? सारनाथ स्थित अशोक के स्तंभ से लिया गया है। केंद्रीय जांच ब्यूरो की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ स्थित है? ये लखनऊ में है। भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे?
डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी। विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र कौन सा है? तो सैन मैरिनो सबसे पुराना लोकतंत्र है। बैटिंग ब्लॉक शब्दावली किस खेल से संबंधित है? कबड्डी से संबंधित है। दक्षिणी ध्रुव पर सर्वप्रथम पहुँचने वाले व्यक्ति कौन थे? तो एडमंड सेन थे। संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? विजय लक्ष्मी पंडित जी थी। विवादास्पद किताब सेनेटिक्स वर्सेज के लेखक कौन है? तो सलमान रश्दी हैं। शोरा किस देश की संसद को कहा जाता है? अफ़गानिस्तान की संसद को कहा जाता है। देश का सबसे ऊँचा टीवी टावर कहाँ स्थित है? तो भोपाल, मध्य प्रदेश में स्थित है। मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे? विनोबा भावे जी थे। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 दिसंबर को मनाया जाता है। पोलो खेल में कुल कितने खिलाड़ी भाग लेते हैं? चार खिलाड़ी भाग लेते हैं। गीत सेट्टी कौन से खेल के परंपरागत संबंधित हैं? तो ये हैं स्नूकर खेल से। गिद्दा नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ये पंजाब राज्य से संबंधित है। कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। बिम्स्टेक की स्थापना कब की गई थी? सन उन्नीस में। भारत में टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई थी? 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो ये द हैग में स्थित है। ओलंपिक खेलों की आयोजन कितने वर्षों के अंतराल में होता है? चार साल बाद होता है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में तीलियों की संख्या कितनी है? तो चौबीस तीलियाँ हैं। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का लंबाई चौड़ाई का अनुपात कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। क्या अनुपात है लंबाई और चौड़ाई का? लंबाई चौड़ाई का अनुपात। चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? तो देवकी नंदन खत्री हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कार्य के लिए दिया जाता है? तो इस साहित्य के लिए दिया जाता है। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना कब हुई थी? तो केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी। हिंदुओं का सर्वाधिक अनुपात किस राज्य में है? उड़ीसा राज्य में हिंदुओं का सर्वाधिक अनुपात है। प्रसिद्ध जगन्नाथ उत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो उड़ीसा से है। मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? विनोबा भावे जी। नौसेना अकादमी कहाँ पर है? तो गोवा में नौसेना अकादमी है। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? आठ मई को मनाया जाता है। विश्व श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? एक मई को मनाया जाता है। राष्ट्रीय पंचायत कहाँ की संसद को कहा जाता है? नेपाल की संसद को कहा जाता है। रूबल कहाँ की मुद्रा है? तो रूस की मुद्रा है रूबल। भारत का फ़िल्म निर्माण में विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का पहला स्थान है। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल है। भारत द्वारा छोड़ा गया प्रथम उपग्रह कौन सा है? आर्यभट्ट।
ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था कब? तो 33 ईस्वी में शुक्रवार को रोमन गवर्नर पोंटियस द्वारा चढ़ाया गया था। मगध की राजधानी थी तो मगध की राजधानी आपकी गिरिब्रज राजगृह। सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है तो ये अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों के बारे में उल्लेख किया गया है। शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था? तो शिशुनाग शिशुनाग वंश का संस्थापक था। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? तो उदयन ने पाटलिपुत्र की स्थापना की थी। पाटलिपुत्र बसा है तो गंगा सोन के संगम पर बसा है। हर्यक वंश का संस्थापक था तो बिंबिसार था।
अमित्र घात के रूप में प्रसिद्ध था तो बिंदुसार को अमित्र घात कहा जाता था। जनपद अवंती की राजधानी क्या थी? तो उज्जैन जनपद अवंती की राजधानी थी। नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो घनानंद, धनानंद नंद वंश का अंतिम शासक था। भारत का सर्वप्रथम, भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किसने किया था? तो ईरान ने सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था। भारत पर आक्रमण 326 ईसा पूर्व करने वाला पहला विदेशी शासक कौन था? सिकंदर ने सबसे पहले आक्रमण किया था। सिकंदर और पोरस के बीच की का युद्ध क्या कहलाता है? तो हाइडेस्पीज या वितस्ता का युद्ध कहलाता है सिकंदर पोरस का युद्ध। सिकंदर की मृत्यु कब हुई थी? 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन में मृत्यु हुई थी। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। मौर्य वंश की जानकारी मिलती है तो विष्णु पुराण से मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। सुदर्शन झील का निर्माण हुआ था तो चंद्रगुप्त मौर्य ने इसका निर्माण कराया था। चंद्रगुप्त अनुयायी था तो जैन धर्म का अनुयायी था चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु और महामंत्री कौन थे? तो चाणक्य थे। भारत का मैकियावेली कहा जाता है तो चाणक्य को भारत का मैकियावेली कहा जाता है। चाणक्य जो कि विष्णुगुप्त या कौटिल्य नाम से भी फेमस थे, रचित अर्थशास्त्र पुस्तक किसके ऊपर है? तो प्रशासन के ऊपर है अर्थशास्त्र पुस्तक। चंद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त ने जैन धर्म की शिक्षा ली थी तो भद्रबाहु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाला प्रसिद्ध यूनानी कौन था? तो मेगास्थनीज, जिसकी पुस्तक है जो पूछी जाती है एग्जाम में, इंडिका नाम की पुस्तक लिखी है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कब हुई थी? तो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में श्रवणबेलगोला कर्नाटक में उपवास के द्वारा हुई थी। अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनाया था। इसका उन्होंने किसमें उल्लेख है? तो शिलालेख का प्रचलन प्रारंभ किया। हाँ, ये अलग अलग क्वेश्चन है। अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनाया था। और शिलालेखों का प्रचलन प्रारंभ किसने किया था? तो अशोक ने शिलालेखों का प्रचलन प्रारंभ किया था। अशोक ने धम्म स्वीकार किया था तो कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व के बाद। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका किसको भेजा था? तो महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। अशोक का राजाभिषेक हुआ था तो दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में अशोक का राजाभिषेक हुआ था। अशोक का सबसे लंबा स्तंभ कौन सा है? तो सातवां स्तंभ अशोक का सबसे लंबा स्तंभ है। अशोक का नाम अशोक है तो मास्की आंध्र प्रदेश व गुर्जरा मध्य प्रदेश के अभिलेख में। अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया तो ये भ्राम्बु स्तंभ लेख जो कि जयपुर में है, बैराट राजस्थान में, उसमें बताया है। कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षतियों का वर्णन मिलता है तो अशोक के शिलालेख नंबर तेरह से। सांची का स्तूप बनवाया था तो अशोक ने बनवाया था। श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? तो अशोक ने ही श्रीनगर की स्थापना की थी। अशोक के अभिलेखों की खोज पंद्रह सत्रह सौ पचास ईसा में सर्वप्रथम किया था तो टी फेंथलर ने सबसे पहले की थी। अशोक ने अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन कई बार पूछा है कि अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप नाम याद रखना। अशोक की मृत्यु कब हुई थी? तो दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व में अशोक की मृत्यु हुई थी। हरिशेण का इलाहाबाद प्रशस्ति लेख जानकारी देता है तो ये समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी देता है। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो बृहदत्त था। शुंग वंश की नींव किसने डाली थी? तो पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की नींव डाली थी। भरहुत स्तूप का निर्माणकर्ता कौन है? तो पुष्यमित्र शुंग ने भरहुत स्तूप का निर्माण कराया है। शुंग वंश का अंतिम शासक था तो देवभूति। भारतीय सीमा में प्रवेश करने वाला प्रथम यवन शासक कौन था? तो डेमेट्रियस प्रथम सबसे पहले आया था, यवन शासक था। डेमेट्रियस को पराजित किया था तो पुष्यमित्र शुंग ने पराजित किया था। पुष्यमित्र शुंग की ने अश्वमेध यज्ञ कराया, कितनी बार? तो दो बार कराया है। सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी? तो सिमुख ने सातवाहन वंश की स्थापना की थी। दस राज युद्ध मतलब दस राजाओं का युद्ध लड़ा गया था तो ये परुष्णी रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाए थे? तो हिंद यूनानियों ने सबसे पहले चलाए थे। शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलाए थे? कुषाणों ने शुद्ध सोने के सिक्के चलाए थे। सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा जारी कब हुई थी? तो गुप्त काल में सबसे ज्यादा स्वर्ण मुद्रा जारी हुई थी। सीसा का सिक्का किसने चलाया था? सातवाहनों ने सीसा का सिक्का चलवाया था। चांदी का सिक्का सर्वप्रथम किसने चलवाया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने चांदी का सिक्का चलवाया था। रुपए का सिक्का भारत में पहली बार ढाला गया था तो शेर शाह सूरी के काल में ढाला गया था। आना का सिक्का चलाया था तो आना चलाया था शाहजहां ने। कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? तो कुजुल कटफिसिस कुषाण वंश का शासक था। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा बनी है, बनी थी सबसे पहले तो कुषाण काल में बनी थी। कुषाण वंश का प्रसिद्ध शासक था तो कनिष्क कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। कनिष्क की पहली राजधानी क्या थी? तो पुरुषपुर कनिष्क की सबसे पहली राजधानी थी। कनिष्क की दूसरी राजधानी क्या बनाई थी? तो मथुरा को दूसरी राजधानी बनाया था कनिष्क ने। शक संवत चलाया चलाया था तो कनिष्क ने चलाया था और अठहत्तर ईस्वी में चलाया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया शक संवत को लेके। मूर्तियों का निर्माण हुआ था तो कुषाण काल में मूर्तियों का निर्माण हुआ था। मंदिर का निर्माण हुआ था तो गुप्त काल में मंदिर का निर्माण हुआ था। श्री गुप्त गुप्त वंश का शासक था। मंदिर निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन हुआ था तो चोल वंश के शासनकाल में विमान शैली आई थी। दशमलव प्रणाली का जन्म कब हुआ था? तो गुप्त काल में दशमलव प्रणाली का जन्म हुआ था। राष्ट्रीय पंचांग आधारित है तो शक संवत पर आधारित है। चरक थे, चरक एक आयुर्वेद के जनक माना जाता है चरक को। सिल्क मार्ग को प्रारंभ किया था, आरंभ किया था तो कनिष्क ने सिल्क मार्ग को आरंभ किया था। कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन बचा था? तो वसुदेव था कुषाण वंश का अंतिम शासक। गुप्त वंश की जानकारी मिलती है तो वायु पुराण में गुप्त वंश के बारे में जिक्र किया गया है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था? तो विंसेंट आर्थर स्मिथ ने भारत का नेपोलियन कहा था समुद्रगुप्त को। सिक्कों का, सिक्कों पर वीणा बजाते हुए स्थित किसकी फोटो है? तो समुद्रगुप्त की है। भारत का बिस्मार्क है तो वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है तो नागार्जुन को भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है। भारत का मिल्टन कौन है? तो अश्वघोष को भारत का मिल्टन कहा जाता है। ईरान का नेपोलियन कौन है? तो नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था तो हरिसेन समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। प्रसिद्ध चीनी बौद्ध यात्री फायांग आया था तो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था, पांचवी शताब्दी की यह बात है। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने अपनी दूसरी राजधानी किसको बनाया था? तो उज्जैन को दूसरी राजधानी बनाया था। विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था तो अंठावन ईसा पूर्व से विक्रम संवत प्रारंभ हुआ।
गुप्तकालीन रजत एवं स्वर्ण मुद्राओं का नाम क्रमशः क्या है? तो रजत मुद्राएं थी रुपयक और स्वर्ण, रुपक और स्वर्ण मुद्राएं थी दीनार। नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो कुमारगुप्त था। नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया तो बख्तियार खिलजी ने, मोहम्मद गौरी का सेनापति था जो कि। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी तो धर्मपाल ने 770 से 810 ईस्वी की बात है। मेहरौली में स्थित राजा चंद्र के लोह स्तंभ को बनवाया था तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था। गंगोई कोट कहा जाता था तो गंगई कोट या गंगोई कोट ये राजेंद्र प्रथम को कहा जाता था, गंगा पर विजय प्राप्त करने वाला। गुप्त काल की राजकीय भाषा थी तो संस्कृत थी। भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता था तो गुप्त काल को। गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? तो विष्णुगुप्त था। वर्धन साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो पुष्यभूति था। पुष्यभूति वंश का संस्थापक कौन था? तो नरवर्धन था। हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहां स्थापित कर ली थी? तो कन्नौज स्थापित कर ली थी। भूमि देने की सामंती प्रथा को प्रारंभ किया था तो हर्षवर्धन ने। चीनी यात्री हेनसंग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में 606 से लेकर छह ईस्वी में। हेनसांग द्वारा लिखित पुस्तक है तो सी यू की हेनसांग ने लिखी है पुस्तक। यात्रियों में राजकुमार कहा जाता था तो हेनसांग को यात्रियों में राजकुमार कहा जाता था। नीति का पंडित और शाक्य मुनि किसे कहा जाता था? तो हेनसांग को कहा जाता था। हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? तो बाणभट्ट था। पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को 334 ईसा में पराजित किया। कहां पर? तो नर्मदा नदी के तट पर हराया था। हर्षवर्धन प्रत्येक पांच वर्ष बाद धार्मिक सम्मेलन करता था तो प्रयाग में करता था। हर्षवर्धन के भू राजस्व का दर क्या था? एक बटे छह भू राजस्व दर वसूलता था। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? तो सिंह विष्णु था। पल्लवों की राजधानी क्या थी? तो कांचीपुरम, तमिलनाडु। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, नटराज की मूर्तियां हैं तो ये चोल काल की है नटराज की मूर्ति। चलिए दोस्तों, सुपर फास्ट, मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी इतने सारे क्वेश्चन और इतने अच्छे सिलेक्टेड क्वेश्चन आपको कोई भी कराता होगा। यदि आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो कमेंट में पार्ट दो लिख दो, पार्ट दो इसका आपको मिल जाएगा। ही प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को भेजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आग लगा दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। यदि आपको ऐसे ही रिवीजन करना है कम समय में, बिल्कुल सुबह उठो और 200 क्वेश्चन मिल जाएंगे। लेकिन प्लीज वीडियो को भेजना है आपको, जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेजो, जितना ज़्यादा शेयर करो। आपसे बस यही उम्मीद है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।